So hey hello guys, welcome to the Track Start. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइस, जैसे आप सभी को पता है कि NSNIS Patiala one year diploma coaching course के अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको डिस्कस करा रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका जो है यहाँ पर रहने वाला है 2023 का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है और स्पेशलाइज sports आपका basketball रहने वाला है। इसका क्वेश्चन नंबर वन डायरेक्टली मैं आपको यहाँ पर लेके चलता हूँ क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर। देख सकते हो आप, the free throw should complete by the attempt within, यानी कि आपको जो ये फ्री थ्रो दिया जाता है वो कितने सेकंड्स के अंदर में आपको कंप्लीट करना है ये पूछा गया है। ऑप्शंस आप देख सकते हो, ऑप्शन नंबर वन, टू, थ्री, फोर। इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर है, यानी कि फाइव सेकंड्स के अंदर आपको जो फ्री थ्रो होता है वो अटैम्प्ट करना होता है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करोगे क्वेश्चन नंबर टू आप यहाँ पर देख सकते हो कि the the basketball feeder is also called as, यानी कि जो basketball में फीडर होता है उसको किसी और नाम से जाना जाता है। तो ये आपके सामने ऑप्शन है, किस नाम से जाना जाता है, फॉरवर्ड या फिर पावर फॉरवर्ड, पॉइंट गार्ड या फिर ऑप्शन नंबर फोर सेंटर। तो किस, आ, वो किस प्लेस पे होता है बेसिकली आप इसको इससे डिनोट कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्वेश्चन नंबर टू का आपका रहेगा option number three right answer, यानी कि पॉइंट गार्ड को ही फीडर कहते हैं और फीडर ही पॉइंट गार्ड होता है। क्लियर? आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो रही हों। आपका कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लीजिएगा। और इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जोड़ सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। सभी इंपॉर्टेंट लिंक जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं, तो वहाँ पर आप एक बारी डिस्क्रिप्शन को भी देख लीजिए यूट्यूब पे। तो इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर थ्री क्या पूछा गया है यहाँ पर, when scores are levelled by end of the regulation time then the game is decided by, यानी कि जब आपका स्कोर जो है इक्वल हो जाता है, यानी कि टाई जैसी सिचुएशन हो जाती है, तो उस टाइम पे आ, क्या कराया जाता है। हिंदी में भी एक बार आपको पढ़ के बता देता हूँ कि जब नियमित समय के अंदर तक खेल में स्कोर बराबर हो तब डैश द्वारा खेल का आपका जो है निर्णय लिया जाता है। तो किसके द्वारा जो है निर्णय लिया जाता है, ओवर टाइम या एक्स्ट्रा टाइम या डिक्लेयर एज ड्रॉ या फ्री थ्रो। तो किसके थ्रू जो है वहाँ पर जो है यहाँ आपको खेलों का निर्णय लिया जाता है, तो ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर वन, टू, थ्री, फोर आप देख सकते हो, राइट आंसर आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी कि ओवर टाइम। आपको ओवर टाइम दिया जाता है ताकि खेलों का जो है उसमें निर्णय लिया जाए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर कि डायमीटर ऑफ द रिंग, यानी कि जो आपके basketball में रिंग होती है उसका डायमीटर पूछा गया है। ऑप्शंस आपके सामने है, ऑप्शन नंबर वन, टू, थ्री, फोर। तो आप क्लियरली जो है इनको देख सकते हैं। आई होप ये विजिबल हो। आपको राइट आंसर बताना है कि डायमीटर कितना होगा। देखिए एक सर्कल होता है ना, ये आपके हो गया बास्केट, तो इसका डायमीटर आपसे पूछा गया है कि ये जो डायमीटर होता है इसका ये कितना होता है, तो सेंटीमीटर में पूछा गया है। सो आपका राइट आंसर जो होगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का आपका ऑप्शन नंबर फोर ही राइट आंसर है, यानी कि forty five point two 272 सेंटीमीटर ये आपका जो है इसका डायमीटर होता है। ठीक है, ये रिपीट हो सकता है 2024 में, तो आप इसको ध्यान से याद कर लीजिएगा। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का यही आपका फ़ायदा होता है कि काफ़ी सारे क्वेश्चन पेपर जो क्वेश्चंस होते हैं वो रिपीट आते हैं। जैसे कि आप 2024 में देखोगे काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है इस पेपर से आपके रिपीट होंगे। तो अगर आपने ये क्वेश्चन ध्यान से सॉल्व किया है तो आप जो है डायरेक्टली वहाँ पर अटैम्प्ट कर लोगे और आपका टाइम बहुत जम, बहुत ज़्यादा टाइम आपका बच जाएगा। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव क्या पूछा गया है, which of the following is validation by a free throw shooter. तो क्या है यहाँ पर ऑप्शंस आपको यहाँ पर पढ़ने हैं कि फ्री थ्रो शूटर जो होता है द्वारा नियम निम्नलिखित में से कौन सा उल्लंघन है, यानी कि जो अब एक आपको फ्री थ्रो दिया जाता है उसमें कौन सा ये जो है रूल नहीं होगा, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो option number one, should release the ball within five second after receiving the ball, यानी कि जो आपकी गेंद होती है ना, आपकी बास्केट होती है, उसको जो है प्राप्त करने के बाद जो है पाँच सेकंड के भीतर उसको छोड़ देना चाहिए, या फिर फेक थ्रो का आपको एक्शन करना चाहिए, या फिर जो है इसमें can use only method to cause the ball to enter the basket from above. ठीक है, यानी किसी भी तरीके से जो है आपको बास्केट करना है, बॉल डालनी है, या फिर ऑप्शन नंबर फोर आप देख सकते हो। इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका ऑप्शन नंबर टू फेक, ये आपका हो जाएगा फेक अ फ्री थ्रो। तो ये है जो वायलेशन होता है एक फ्री थ्रो का जो कि शूटर द्वारा किया जाता है, तो ये वायलेशन है, आपको फाउल दिया जाएगा इसका। अगर आप फेक थ्रो करते हैं ना, फेक फ्री थ्रो का एक्शन करते हैं तो उसका जो है वायलेशन होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या पूछा गया यहाँ पर, which country is current world champion in man man section, यानी कि 2024 में आपकी जो वहाँ पे करंट वर्ल्ड चैंपियन टीम थी मैन कैटेगरी में, वो कौन सी थी, ये आपको यहाँ पर बताना है। Option number one two three four. चौबीस में कौन सी टीम है ये आपको याद रख लीजिएगा, ये सेम टीम भी हो सकती है और ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो सकता है। तो आपका राइट आंसर बताना है, ऑप्शन आप देख लीजिएगा ये आपके सामने है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू स्पेन, यानी कि स्पेन जो है 2023 में आपकी वर्ल्ड चैंपियन टीम थी मेन कैटेगरी के अंदर में। तो आपका 2024 का आपको बताना है मेरे को कमेंट सेक्शन में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन आप यहाँ पर देख सकते हो, the team participating in national championship included include only, यानी कि जो नेशनल आपका नेशनल चैंपियनशिप होती है उसमें स्टेट पार्टिसिपेट करते हैं या फिर यूटी या फिर एफिलेटेड यूनिट्स या फिर क्लब, है ना। तो इसमें से आपको बताना है कि नेशनल चैंपियनशिप में कौन कौन से जो है इसमें से ऑप्शंस में से कौन से जो ऐसे ऑप्शन है जो कि इंक्लूड रहता है, स्टेट रहते हैं, यूटी रहते हैं या एफिलेटेड यूनिट्स होते हैं या फिर क्लब होता है। तो इसका जो राइट आंसर आपका रहने वाला है आपका option number three affiliated units. जो भी एफिलेटेड यूनिट्स होती हैं नेशनल चैंपियनशिप में इंक्लूड रहती हैं। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट आप यहाँ पर देखोगे, which of the following team was won National basketball in women section maximum number of time, यानी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम कौन सी विमेन नेशनल टीम थी जो जिसने कि उसके पास अवार्ड है सबसे ज़्यादा, पंजाब, छत्तीसगढ़, रेलवेज़ या फिर दिल्ली। देखिए इसका क्लियरली आंसर, आप एक अच्छे sports पर्सन हैं, आप अगर basketball से ही नहीं है किसी अदर sports से भी हैं तो आपको पता होगा कि रेलवेज़ की जो टीम होती है ना वो बहुत ही अच्छी टीम होती है, बहुत ही प्रैक्टिस करते हैं वो लोग और सिलेक्शन भी इसमें टॉप जो प्लेयर्स होते हैं उनका सिलेक्शन होता है। तो इसका राइट आंसर यही रहने वाला है, रेलवेज़ की जो विमेन कैटेगरी में टीम थी वो जो है उनके पास सबसे ज़्यादा मैक्सिमम नंबर ऑफ चैंपियनशिप है। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे क्वेश्चन नंबर नाइन दिखाई देगा। क्या पूछा गया है, what colour what colour of the pen use are in score sheet. देखिए आपके स्कोर शीट से भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें थे, मैंने देखा था ये क्वेश्चन पेपर, तो स्कोर शीट से भी आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, 2024 में भी पूछे जा सकते हैं, तो इसको आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। अगर आपको स्कोर शीट के बारे में नहीं पता तो आप अपने कोच या फिर जिन जिसको भी basketball की बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके फील्ड में, तो उससे आप पूछ सकते हैं। प्लस अगर आपको इसकी रूल बुक चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। सभी इंपॉर्टेंट लिंक जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं, तो आप एक बार ही प्लीज़ डिस्क्रिप्शन को देख लीजिएगा। ओके, तो आपको कलर बताना है कौन सा कलर का जो है आप पेन यूज़ कर सकते हैं स्कोर शीट के लिए, रेड, ब्लू और ब्लैक, या फिर ब्लू, या फिर option number three black and blue, या फिर option number four black and green. तो इसका राइट आंसर आपका क्या रहने वाला है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर नाइन का option number one red, blue और ब्लैक, ये कलर आपके जो है स्कोर शीट पे यूज़ किया जाता है, तो इसका आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर आप देख सकते हो कि the check of the air pressure of the ball if the drop from height of 18 millimeter, 1800 millimeter, it should bounce back to the maximum, to the minimum height of, यानी कि अगर आपको एक बॉल का basketball का प्रेशर चेक करना हो तो उसको 1800 मिलीमीटर से नीचे आप थ्रो करोगे, उसका बाउंस बैक देखना है कि मिनिमम कितना बाउंस बैक होता है, तो ये आपको यहाँ पर बताना है कि कितना होना चाहिए। Option number one two three four ये आपके सामने है, तो इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। काफ़ी टेक्निकल ये आपका क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा और 2024 में रिपीट हो सकता है आपका। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर है यहाँ पर, ठीक है, ये रहा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि 96 से लेकर 116 मिलीमीटर तक आपका जो है यहाँ पर ये मिनिमम बाउंस होनी चाहिए बॉल, तो मतलब उसका प्रेशर जो है न्यूट्रल होगा। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 दिखाई देगा, ये आपके सामने क्वेश्चन नंबर 11 है। तो क्या पूछा गया है, when a player commit five fouls he is name as, यानी कि अगर कोई प्लेयर पांच बार फाउल करता है तो उसको किस नाम से जाना जाएगा। Option number one substitute, option number two player, या फिर option number three excluded player, या फिर option number four disqualified player. तो क्या बोला जाएगा उसको, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। आप स्क्रीन को पॉज करके जो है राइट आंसर पिक कर सकते हैं, देन आपको मैं राइट आंसर बताऊंगा इसका। देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पर राइट आंसर है, यानी कि एक्सक्लूडेड प्लेयर आपको यहाँ पर होता है अगर कोई भी फाइव फाउल्स करता है तो। इसके बाद आपको यहाँ पर देखोगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या पूछा गया है, on the score sheet a team captain is represent as, यानी कि जो टीम कैप्टन होता है उसको स्कोर शीट पे किस आ, किस नाम से डिनोट किया जाता है। सी से डिनोट किया जाता है, या कैप से डिनोट किया जाता है, या फिर कैप्टन, या फिर कैप्ट, ये सी ए पी टी, ये आप देख सकते हो। तो किस चीज़ से डिनोट किया जाता है उसको स्कोर शीट पे, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, यानी कि कैप, यानी कि कैप्टन। ठीक है, कैप्टन को रिप्रेजेंट किया जाता है स्कोर शीट पे कैप से। इसके बाद देखिए स्कोर शीट से आपके ना बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इसमें और आगे भी बनेंगे 2024 में। तो स्कोर शीट को आप एक बार देख लीजिएगा कैसी होती है, उसमें कैप्टन को किस नाम से जाना जाता है, प्लेयर को कैसे किस चीज़ से डिनोट करते हैं, कैप नंबर से या फिर कैसे, कलर कौन कौन से यूज़ किए जाते हैं, फाउल के लिए कौन से कलर यूज़ किया जाता है, पॉइंट के लिए कौन से कलर यूज़ किया जाता है। तो ये आपको चीज़ें जाननी है, आप अपने कोच से या फिर रूल बुक में इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन यहाँ पर आप देखोगे, ये आपके सामने है, क्या पूछा गया है, the distance of the ring from the floor is, यानी कि आपके जो रिंग का डिस्टेंस होता है ना फ्लोर से, वो कितना होता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तीन मीटर या फिर थ्री पॉइंट ज़ीरो थ्री मीटर या फिर थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव मीटर या फिर थ्री पॉइंट टेन मीटर। इसका राइट आंसर आपका रहने वाला है ऑप्शन नंबर थ्री, थ्री पॉइंट फाइव मीटर आपका राइट आंसर है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थर्टीन का थ्री ऑप्शन सही है। ओके, इसके बाद इसको स्क्रॉल डाउन करोगे ना आप तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपको दिखाई देगा। क्या पूछा गया है, what is the state of the ball when a basket is scored. ठीक है, जब एक बास्केट को स्कोर किया जाता है तो गेंद की क्या स्थिति होती है, यानी बॉल की क्या स्थिति होती है, वो लाइव होती है, डेड होती है, गेम ऑन होता है, या फिर इनमें से कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, आपको ये बताना है। तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर टू, जब भी आप बास्केट करते हैं उसके बाद बॉल डेड हो जाती है, दोबारा से गेम स्टार्ट होता है आपका। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पर आप देख सकते हो क्या पूछा गया है, while taking throw in the referee shall not be more than dash away from the player taken the throw in, यानी कि जब भी आपको थ्रो इन दिया जाता है तो रेफरी की एक मिनिमम लिमिट होती है कि वो उतने दूरी से अधिक नहीं खड़ा हो सकता है उससे, प्लेयर से। तो कितनी दूरी पे खड़ा होगा वो आपको यहाँ पर बताना है, minimum one metre, two metre, three metre या फोर मीटर, ये आपके ऑप्शंस हैं, देख सकते हो आप स्क्रीन पर। सो आपको राइट आंसर बताना है इसका। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर है यानी कि फोर मीटर। ओके, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप देखोगे क्या पूछा गया है। देखिए आप किसी भी फील्ड से हो, basketball, स्विमिंग, फुटबॉल, किसी भी एग्जाम को आप दोगे ना NSNIS में, तो आपका एक क्वेश्चन बनता है सिचुएशन के ऊपर कि एक सिचुएशन दी जाती है आपको, उसमें क्या आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन में दिया जाएगा कि आपको ऐसे पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, within twenty one on the shot clock is third quarter, team one is award of throw in from its background back court, throw in A one is holding the ball when B one move his hand over the boundary line, it is, यानी कि ये क्या है, हिंदी में मैं आपको बताता हूँ कि एक जो ट्वेंटी वन सेकंड का क्लॉक चलता है आपका, जो टीम ए को अवार्ड किया गया है थ्रो इन, उसके बाद टीम बी वाला क्या कर रहा है कि अपने हैंड को मूव कर रहा है बाउंड्री लाइन के ऊपर, तो उसको क्या बोला जाएगा यहाँ पर? ये सिचुएशन है तो ऑप्शन आपको ध्यान से पढ़ने हैं कि इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं होगा। Violation by team B, rethrow in the team A in from team A within 21 second on clock shoot, या फिर इसके बाद आपको दिया जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री आप देख सकते हो कि violation by team B rethrow in from team A within 24 second shot clock, या फिर आपको यहाँ पर गेम को कंटिन्यू किया जाएगा। तो आपको राइट आंसर यहाँ पर बताना है। इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री आपका रहेगा कि ये वायलेशन है टीम बी के द्वारा, रीथ्रो दिया जाएगा टीम ए को 24 सेकेंड का शॉर्ट क्लॉक के थ्रू। ठीक है, इसके बाद आपका रहेगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 17, क्या पूछा गया है, women basketball was introduce from the year, यानी कि आपके जो विमेन में basketball को कब इंट्रोड्यूस किया गया था, तो ये आपको बताना है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हो 1892, 1895, 1896 या फिर 1897। तो इसका जो राइट आंसर है काफ़ी टेक्निकल है, तो आपका राइट आंसर है, है ऑप्शन नंबर वन, नाइन, 1892 में जो है विमेन का basketball में यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया था। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर देखना है क्वेश्चन नंबर 18, क्या पूछा गया है कि throw in line are draw as a distance of dash over the side line from the base line, यानी कि आपकी बेस लाइन क्या होती है, साइड लाइन क्या होती है, ये आपको पता होना चाहिए। और डिस्टेंस पूछा गया है आपसे कि कितना डिस्टेंस होता है। ठीक है, हिंदी में मैं पढ़ के बता देता हूँ आपको कि आपकी बेस लाइन से साइड लाइन के ऊपर डैश की दूरी पर थ्रो इन लाइन, आपका थ्रो इन लाइन खींची जाती है, तो वो कितने डिस्टेंस पे होती है ये आपको यहाँ पर बताना है। वन टू थ्री ऑप्शंस आप देख सकते हो कि आ, मतलब देखिए ऑप्शन एट मीटर तो सब में है, लेकिन देखिए पॉइंट पे आपको जाना है, कितना क्लोज पूछा गया है ये आप देख सकते हो। जब भी क्लोज, आ, ये क्लोज क्वेश्चंस होते हैं तो वो बहुत ही हार्ड हो जाता है। ये सबको पता होगा कि आठ मीटर के वहाँ पर होता है आपकी थ्रो इन लाइन, तो 8.175 मीटर होती है या eight point five seventy seven seven, five seven seven होती है, या फिर यहाँ पर eight point two seven two five होती है, या फिर eight point three two five होती है। तो यहाँ पर आपको राइट आंसर बताना है 18 का। इसका जो राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर फोर, eight point two, eight point three two five. ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर है। इसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करोगे ना तो क्वेश्चन नंबर 19 आपको यहाँ पर दिखाई देगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्या पूछा गया है ये आप देख सकते हो कि when the ball is above the level of ring it is in it is downward flight who can touch the ball, यानी कि जब भी आपकी बॉल जो है रिंग के ऊपर होती है और डाउनवर्ड की तरफ जाती है, फ्लाइट करती है, तो उसको टच कौन कर सकता है? एक शूटर टच कर सकता है, डिफेंडर या फिर ऑफिशियल या फिर कोई भी नहीं। तो आपको यहाँ पर बताना है 19 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, कोई भी नहीं उसको टच करेगा। ओके, इसके बाद 20 क्वेश्चन आप यहाँ पर देखोगे स्क्रीन पर कि any foul commit by the by a bench member of the team is record on the score sheet as dash against the coach, यानी कि यहाँ पर पूछा गया है कि किसी टीम के बेंच सदस्य द्वारा किए गए किसी भी फाउल के को कोच के खिलाफ डैश के रूप में स्कोर शीट पर दर्ज किया जाता है।
तो ये आपको यहाँ पर बताना है बी सी डी एच डी, ये आप देख सकते हो। इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि बी, ये आपका यहाँ पर रहने वाला है। बी से क्या मतलब है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। स्कोर शीट को आप एक बार ढंग से आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसके रूल बुक मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे आपको प्रोवाइड करा दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 21 यहाँ पर आप देखोगे क्या पूछा गया है यहाँ पर, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी और रिपीट होने के चांसेस है। क्या पूछा गया है, when a live ball lodge between the ring and back, backboard it is a, यानी कि क्या पूछा गया है, जब एक लाइव बॉल रिंग में, आपका जो, जो रिंग होती है उसके अंदर बैकबोर्ड के में फंस जाती है तो वो डैश होती है। क्या होती है वो? जंप बॉल सिचुएशन या फिर ऑफेंस बॉल सिचुएशन या फिर डिफेंस डिफेंस बॉल होती है या फिर same team return the ball. तो क्या होगा इसमें सिचुएशन, ये आपको यहाँ पर बताना है। इसका जो राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर वन यानी कि जंप बॉल सिचुएशन होती है तब, जबकि बॉल आपके रिंग में फंस जाती है तो। ओके, इसके बाद 22 क्वेश्चन यहाँ पर आपको बताना है क्या है कि dash basket were used as a goal in a earlier game of the basketball. तो क्या है इसमें basketball की शुरुआत, शुरुआती खेलों में गोल के रूप में डैश बास्केट को प्रयोग किया जाता था। किसको किया जाता था? पीच को, या फिर आप यहाँ पर देख सकते हो ऑरेंज को, या फिर लॉन्ड्री को, या फिर वेस्ट को। ठीक है, तो यह आपको बताना है इसका राइट आंसर। आपका 22 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन पीच। तो पीच को जो है यहाँ पर basketball were used a goal in the earlier game of basketball use किया जाता था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 आप यहाँ पर देखोगे, who has the primary responsibility of the count of 8 second. तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो आपके 8 सेकेंड्स को काउंट करता है? तो ये आपके सामने ऑप्शंस है, option number 1 2 3 4, lead official या ट्रायल ऑफिसर या फिर सेंट्रल ऑफिसर या फिर कमिश्नर। तो किसके द्वारा जो है यहाँ पर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो काउंट करे 8 सेकेंड्स को। 8 सेकेंड्स कब यूज़ किए जाते हैं ये आपको कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है, क्योंकि मैं basketball से जो मैं basketball का प्लेयर नहीं हूँ बेसिकली, फिर भी मैं आपको basketball पढ़ा रहा हूँ तो कुछ ना कुछ आपको मेरे को बताना पड़ेगा। तो इसमें जो है आपको राइट आंसर जो रहने वाला है ऑप्शन नंबर 2 आपका राइट आंसर है कि ट्रायल ऑफिशियल को जो है 8 सेकंड्स काउंट करने होते हैं। ये कब काउंट किया जाता है, किस सिचुएशन में काउंट किया जाता है, ये आपको बताना है। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर 24 का हम यहाँ पर चलेंगे। आ, क्या पूछा गया है, the diameter of three into three basketball court is. तो ये थ्री इंटू थ्री basketball आपका कोर्ट होता है, उसमें ये कितना डायमीटर होता है ये आपको पूछा गया। 15 metre in width of 11 length ये आपको पूछा गया है, या 15 मीटर विड्थ होती है टू एंड 12 मीटर आपकी लेंथ होती है, या फिर 15 मीटर विड्थ होती है या फिर 13 मीटर लेंथ होती है, 15 मीटर विड्थ होती है या फिर 14 मीटर लेंथ होती है। तो आपको यहाँ पर बताना है diameter of three into three basketball court का। ठीक है, जो आपका three into three basketball court होता है उसको आपको डायमीटर बताना है यहाँ पर, विड्थ और लेंथ।
तो कितनी होती है? ऑप्शन नंबर वन आपका राइट आंसर है, यानी कि 15 आपकी होती है विड्थ और 11 मीटर होता है आपका लेंथ। ओके ओके इसके बाद 25 क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो। इसको स्टार्ट करने से पहले आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और आप जुड़ सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ प्लस रूल बुक आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो क्या पूछा गया 25 क्वेश्चन में, यहाँ पर आप देख सकते हो कि where was the first man world basketball championship held, यानी कि आपकी जो पहली पुरुष कैटेगरी में basketball चैंपियनशिप करवाई गई थी वो कहाँ पे करवाई गई थी। ऑप्शंस आप देख सकते हो यहाँ पर अर्जेंटीना, यूएसए, यूएसएसआर या फिर फ्रांस। कहाँ पर करवाया गया था आपसे जो है 2024 में पूछ सकता है इसका ईयर, कौन से ईयर में करवाई गई थी। तो ये आप गूगल करिए, याद करिए इसको। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन अर्जेंटीना, ये आपका राइट आंसर है। तो आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हो गए हो, यहाँ पर सारे 25 क्वेश्चंस आपको क्लियर हुए हों। आपका कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। Then thank you so much for watching and all the best guys.